हेलो, नमस्कार सभी को। आज हम गूगल क्लासरूम में Google forms में जो क्विज़ ली जाती है टीचर्स के द्वारा, उसका रिप्लाई करके और उसको हैंड इन कैसे करना है उसके बारे में सीखेंगे। चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम अपने क्लासरूम ऐप में जाएंगे। क्लासरूम ऐप में जब जाएंगे तो हमें वहाँ पे क्लास दिखाएगा, ठीक है। तो जैसे क्लास थ्री का आपको मैं बताता हूँ, जैसे क्लास थ्री में क्लास थ्री में आप जाएंगे, स्ट्रीम लिखा है और यहाँ पे क्लास वर्क लिखा है। क्लास वर्क पे क्लिक करना है। क्लास वर्क में क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे चैप्टर थ्री में ये बर्ड क्विज दिया हुआ है और ड्यू है येस्टरडे, इसका टाइम चला गया है, है ना, येस्टरडे को ड्यू था ये। इसको कंप्लीट कैसे करना है दोस्तों, इसको कंप्लीट करने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, इस बर्ड टॉक पे क्लिक करेंगे। क्लिक किया, अब आप देख रहे होंगे इसमें यहाँ पे एक अटैचमेंट है, ये है Google forms, ठीक है, ये Google forms है। और आप ये भी देख रहे होंगे यहाँ पे एक एरो है नीचे, ये वाली एरो है, तो इस एरो पे क्लिक करना होता है। इस एरो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखा है मार्क एज डन, तो यहाँ पे मार्क एज डन करना होता है, है ना। आपको अटैचमेंट कुछ नहीं करना है, यहाँ पे कोई अटैचमेंट नहीं करना है क्योंकि ये Google forms की फाइल है। तो सबसे पहले इस मार्क एज डन करने से पहले क्या करना होता है, इस बर्ड टॉक को ओपन करना है। ओपन करने में आपको पूछेगा कि ओपन विथ ब्राउजर, मोर पे क्लिक कर लेंगे तो आपके जो भी और ब्राउज़र होंगे, क्रोम, क्रोम होगा, एड्ज होगा, इसमें आप क्रोम पे कीजिए, ठीक है। क्रोम पे आप करेंगे तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, फिर भी पूछ सकता है तो अगेन क्रोम पे करना है, है ना। अगर नहीं पूछेगा तो कोई बात नहीं। अब इसने पूछा ईमेल एड्रेस, तो आपको अपना सबसे पहले ईमेल एड्रेस डालना है, उसके बाद अपना नाम डालना है, ओके। नाम डालने के बाद क्लास चूज करनी है, हो गया, और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, ये क्वेश्चन शुरू हो गए, where are two birds sitting, so the two birds are sitting in the garden, okay. Next, people eat food with hands and birds with beak. People live in houses and birds live in nest. People give birth to babies and birds lay eggs. Name the two birds in the poem. So Robin and Jay. Cow, cow, cow voice is crow. Kukuruku voice is cock. Gutergu voice is pigeon. The birds fly in. ये जो आंसर है आप देखेंगे ये फिल इन द ब्लैंक्स का है, तो यहाँ पे आपको आंसर लिखना है, the birds fly in the Sky okay sky ये वन पॉइंट के क्वेश्चन है सारे। The birds drink with the the birds drink water water W A T या water with their beaks okay अब इसको क्या करना है? सबमिट कर देना है। सबमिट किया। सबमिट करेंगे आपका। You can view score also view score पर क्लिक करेंगे, अभी आपका स्कोर सामने आ जाएगा। Yes total points ten out of ten आपको इतने मिल जाए। ठीक है? तो मेरे को टेन आउट टेन मिला। आप देख सकते हैं कौन सा सही है। अगर यहाँ पे कोई गलत होगा तो हम देख सकते हैं ना कि हमारा क्वेश्चन गलत है क्या, कोई सा। लेकिन कोई भी गलत नहीं है, यहाँ पे सब सही है। अगर जो कोई भी गलत होता तो उस पर क्रॉस आता, उसका साइन आपको सही उत्तर दिखाता। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ से हमें कुछ नहीं करना है, इसको हम चले जाना बैक। हमने कर दिया है, बैक चले जाएंगे। ये हमारा काम हो चुका है। या तो हम होम बटन में जा सकते हैं, होम पेज में जाके वापस गूगल क्लासरूम में जाएंगे और जो बर्ड टॉक का आप जो देख रहे हैं, ये एरो देख रहे हैं ना, इस एरो पे अभी मिसिंग दिखा रहा है ना, इस एरो पे क्लिक करना है। ठीक है, इस एरो पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऐड अटैचमेंट, तो यहाँ पे अटैचमेंट तो कुछ लगाना नहीं है। अगर अटैचमेंट कुछ लगाना होता है, जैसे अटैचमेंट तब लगाते हैं जब हम, हमसे कोई फाइल पूछी जाती है ना। हमारे पास फाइल, लिंक, ड्राइव ऐसा कुछ नहीं है। टेक फ़ोटोज़, हमने कोई फ़ोटो नहीं लिया। हाँ, अगर हम चाहें तो अपने स्कोर कार्ड का फ़ोटोज़ ले सकते हैं। ठीक है, उसका फ़ोटो लेके स्क्रीनशॉट लेके हम भेज सकते हैं कोई फाइल में, जैसे स्क्रीनशॉट ले लो और फिर फाइल में जाके उसको सेंड कर दो। नहीं तो कोई बात नहीं, अगर नहीं करना है तो भी कोई बात नहीं, उसको इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, आप डायरेक्ट क्या कर देंगे इसको, mark as done. Mark as done करते ही आपको बोलेगा you did not attach anything to Q zero one task, so nothing will be handed in, your teacher will see that is done. तो इसको रीसबमिट कर देना है। ठीक है, तो अटैचमेंट लगाने की ज़रूरत नहीं है आपको इसमें, इसमें आपको डायरेक्ट हैंड इन करना होता है, क्योंकि ये तो Google form है, ये ऑलरेडी मेरे पास आ गया, आपने जो भी वर्क किया है वो मेरे पास आ जाता है। ठीक है, तो इसमें अटैचमेंट की ज़रूरत नहीं है। अटैचमेंट तब करना होता है जब कोई असाइनमेंट दिया गया है, वो असाइनमेंट आपको लिख के और तब आपको सेंड करना, तो आप अटैचमेंट पे क्लिक करते हैं। ठीक है, और आप प्राइवेट कमेंट भी इसमें ऐड कर सकते हैं, वो मेरे पास कमेंट आता है। ठीक है, तो इसमें देखो अभी आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जो ऑप्शन है वो दिखा रहा है हैंडेड इन, लेकिन लिखा है नीचे डन लेट, है ना, तो डन लेट हुआ है ये, इसलिए ये लेट नहीं करना, हमें टाइम पे करना है जब भी ड्यू डेट होती है। तो हैंडेड इन हो गया। ठीक है, हाँ एक बात और, इसको अनसबमिट भी कर सकते हैं अपन, ये पहले भी मैं बता चुका हूँ, आप इसको अनसबमिट भी कर सकते हैं। ये जो अनसबमिट बटन है इस पर क्लिक करेंगे तो अनसबमिट हो जाएगा, फिर वापस सबमिट कर सकते हैं, वो इसलिए कि जब कभी गलती से कुछ सबमिट हो जाए तब। ओके, अभी हम इसको देख लेते हैं, ये अनसबमिट, ये सबमिट हो गया, हैंडेड इन हो गया, that means ये टीचर्स के पास चला गया। अब टीचर को पता चल गया कि कितने बच्चों ने किया। तो ये इसको दोस्तों करना नहीं भूलें, इसको करना ज़रूरी है। सभी पेरेंट्स से निवेदन है कि इसको ज़रूर करें, ये उसको सीखें, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार वीडियो देख लें, बहुत ही अच्छे समझा गया और उम्मीद करता हूँ सबको समझ में आया होगा। हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, कमेंट करना ना भूलें please. Thank you very much.